हेलो फ्रेंड्स आप सबीका स्वागत थे मेरी चैनल में गुद्रादी कैस्ट्यों में आज मैं आपको डैनिस गेमबिट के बारा में बताऊंगा डैनिस गेमबिट यानि शुरुवाद से हम टू पॉंड सेक्रिफाइस करके ठेलते हैं गेम लेकिन डैवलोप्मेंट बहुत ही जवरजस्त होता है इसमें बहुत ही फास्ट डैवलोप्मेंट और बहुत ही अग्रेसिव आटेकिंग लाइन है जो भी अटेकिंग प्लेयर है उनको ये लाइन जरूर से यूज करना चाहिए तो चलिए सुरू करता है डैनिस गेमबिट वाइट से हम खेलेंगे एफोर नॉर्मली डैनिस गेमबिट एफोर अगेंस एफाइफाइफ के लाइन में होता है एफोर एफाइफ उसके बार यह और यहाँ पे बिशब सी पोर अब सी बीटू और बिशब टेक्स बीटू स्टार्टिंग पोजिशन में आपको लगेगा कि ये दो दो पॉन डाउन में हम गेम कैसे जित सकते हैं लेकिन गेम खेलने का मजा ही यहीं से शुरू होती है क्योंकि देखिए आप पोजिशन वा ब्लैक के पास एक ओप्शन है क्वीट जी फाइव अलगलग ओप्शन हम देखेंगे क्वीट जीफाइव अगरे क्वीट जीफाइव में नाइट एप 3 जी टू और रुक जीवन क्वीट एच्ट्री अब यहाँ पे देखो जीशेवन पॉन टार्गेट में भी है पूंस भीविक है आपके नेक्स्ट हमारा थ्रेट होगा कि बिशब टेक्स एप सावन आप्टर किंग टेक्स एप सावन और नाइट जी खाई चेक और यू केंग गेट प्रिप एक यह है अब हम इसमें कुछ डिफरेंट आती गेम में आपको दिखाऊंगा कि उस गेम में व जाएगी तो कुछ गेम्स भी डेख रहेते हैं E4, E5, D4, E takes D4, C3, D takes C3, B is up C4, C into B2, B is up into B, यहाँ पर एक वेरियेशन इसा भी है कि ब्लैक जनरली चैक देता है शुरुवक में अभी भी पर चैक यहाँ पर वाइट से आपको नाइट D2 खेलना है उसके बाद अगर QG5 खेलते हैं मतलब नाइट पर दोडो एटेक और वाइट चाहता कि जल्दी से जल्दी सारे पिसे एक्सेंज हो जाए लेकिन यहाँ पर काउंटर एटेक नाइट GF3, एटेक दे कुइन और सेम टाइम डिफेंस और नाइट, Q takes D2 फिर से यहाँ पर हम क प्राइट होना है, अगर आप नाइट से भी सब माते हैं तो सिंपल ब्लाक विन हो जाएगा, रुक टेक्स क्विन, और क्विन से भी सब माते हैं तो क्विन टेक्स नाइट, लेकिन एक वेटिंग मू जो है, वो ब्लाइक ने देखा नहीं है, यहाँ पर किंग E2, आप्ट है, और नाइट F6 डेवलोग करेगा, अप्टर नाइट F6, बिशब टेक्स F7 चेक, और किंग कांट क्याप्चर दे बिशब बिशब बिकोज नाइट G5, तो किंग D8 जाता है, तो यहाँ पर रुक टेक्स G7, नाइट क्रोस E4, और यहाँ में आपको बहुती अग्रेसिव और साक्रिफाइशल मोर, क्विन G5, आप्टर क्विन G5, चेक, नाइट टेक्स G5, और बिशब F6 चेक्नेट, तो देखो यह काफी टीपिकल और टैक्टिकल लाइन है, तो सभी में आप ज्यादा से ज्यादा प्रैक्टिस करोगे, तो बहुती काम में आने वाली लाइन है, दूसरी गेम देखते है, जहाँ पे, E4, E5, D4, ExD4, C3, DxC3, BxC4, Pond Tax, BxB2, उसके बाद Bb4 चैक, या एक और भी वेरियस हैं है दोस्तों, नाइट D2 के बजाए आप नाइट C3 भी छेल सकते हैं, नाइट C3, ब्लैक खेले का नाइट F6, जल्दी से जल्दी उसको कैसल करना है, क्योंकि वो डैवलोप्मेंट में बहुती पीछे है, तो कैसलिंग हो जाने के बाद वाइट कुछ नहीं कर सकता, लेकिन यहाँ पे नाइट G2, और क्या होता है अगर कैसलिंग, यहाँ पे Pond sacrifice कर रहे हैं, नाइट टेक्स E4, नाइट इंटू E4 फिर से यहाँ पे में question mark लगा तो हम बहुती बैड मुन हैं, और यहाँ से white easily game जीतता है, कैसलिंग, नाइट टेक्स C3, नाइट टेक्स C3, बिशब टेक्स C3, बिशब टेक्स C3, अब ब्लैक को लगता है कि वो simply दो पौन हप है, और तीन पौना पे स्वरी, यहाँ पे 7 वर्सिस 4 पौन है, और कैसल करने के बाद ब्लैक को लगता है कि वो easily game जीत जाएगा, लेकिन यहाँ से ही white का attack सुरू होता है, अब कैसे होता है, सबसे पहले queen G4 checkmate की threat है, अब इसके सामने force move है G6, और queen D4, फिर unavoidable checkmate है, ना तो F6 हो सकता है, ना F5 हो सकता है, क्योंकि already यह C4, वाल अब भी सब F7 को pin कर दा है, तो दोस्तों यह भी game आप को काफी पसंद आएगा, इसके बाद देखते हैं, तूसरी game, यहाँ पे E4, E5, D4, pawn takes pawn, C3, pawn takes pawn, और bishop C4, again pawn takes pawn, और bishop takes B2, तो दो-दो pawn sacrifice करने के बाद, बहुत की जोरदार attack मिलता है आपको खेलने के लिए, लेकिन इसमें preparation भी काफी जरूरी है, अब early attack black जल्दी develop परने के लिए mostly check ही देता है bishop B4, यहाँ हम as usual knight C3 खेलेंगे, after knight F6, knight Je2, knight cross E4, और यहाँ castle same position, repeat हो रही है, इससे पहले वाली game की, knight takes C3, यहाँ आपको knight takes C3 करना है, bishop takes C3, bishop takes C3, और उसके बाद अगर black ने castle नहीं किया, queen G5 किया, यहाँ पर आप सोचों कि अब हम क्या करेंगे, कैसे attack करेंगे, queen G5 में simple RE1 check, अब देखो यह check में, force king को move करना पड़ेगा, क्योंकि कुछ भी interpose नहीं हाता है, king D8, उसके बाद queen को decoy करना है, H4, queen takes H4, और bishop cross G7, सारे force move है, rook G8, rook G8 के बाद में, queen sacrifice करना है, queen G4, और, अगर queen takes queen करता है, तो bishop F6 checkmate है, यहाँ पर white, queen H6, और bishop F6 check, queen takes F6, और queen G8 checkmate, बहुत ही short moves है, 15 moves में checkmate हो रही है, मैंने बहुत सद्धियम दिखाई, जो जो आपको कम से कम move में checkmate करके देती है, और भी हम move देखेंगे, जैसे कि knight C6 check के against, अगर check नहीं देता है black, तो कुछ alternative क्या खेल सकता है, यहाँ पर d4, pawn takes pawn, c3, pawn takes pawn, bishop c4, फिर pawn takes pawn, bishop takes b2, उसके बाद अगर black ने check नहीं दिया, और यहाँ पर black ने knight C6 किया है, तो move change हो जाएगी, यहाँ पर simple खेलना है knight F3, knight F3 के बाद black खेल जाए queen e7, attack on e4 pawn, queen e7 यह भी मैं question mark भूंगा, यहाँ पर आपको simply castle करना है, black cannot capture your pawn, because of rook e1 threat है, castle के बाद यह d6, bishop open करके long castle का planning कर सकते हैं black, तो d6 में simple knight C3, update है knight d4, और knight b5, knight d5 और knight b5, दो तरीके से move है, after knight c6, white खेलने knight c3, और उसके बाद black bishop g4, pinning this knight, अब आप सोचों कि यहाँ पर हमारा knight भी pin हो गया है, और pieces develop भी नहीं हुए है, और black के सारे pieces दिरे दिरे develop हो रहे हैं, लेकिन यहाँ से attack कैसे करें, अब white को खेलना है, qb3, qb3, long castle जरूरी है, क्योंकि queen takes b7 threat में है, after long castle, आपको खेलना है knight d5, queen d7, only move, उसके बाद, knight d4, removing the knight, अब knight takes d4 possible नहीं है, क्योंकि और भी attack बढ़ रहा है, knight g7 अगर black ने खेला है support के लिए, simply knight b5, a6, knight b cross c7, बहुती बढ़िया सांदार move, knight b7, knight d5, जा पर आपको खेलना है, अगर knight d5 या simple knight d5, knight a5, black relax रहता है के चलो knight a5 होगे लेकिन, knight b6, 4th, queen c7, और उसके बाद, qb4, queen c6, counter attack on knight, knight d5, check, king b8, और queen cross a5, अब देखो यहाँ पर यह रूप मर रहा है, इसलिए queen take c4 possible नहीं है, और simple 1-0, next move देखे दोस्तों, इसके बाद की एक game है, जिसमें एक position है, मैं यहाँ पर आपको एक position दिखा रहा हूँ, दोस्तों यह position है, दैनिस गेंबिट की एक game की, जहाँ पर बहुती brilliant move, white ने खेला था इस game में, इस position में material equal है, 2-0, queen knight, 2-0, queen knight और pawn भी equal हो गये थे, और इसके बाद white ने sacrifice मुह किया था, knight g5, बहुती brilliant move है, 20 takes g5 not possible, because rook takes e8 threat है, तो यहाँ पर g6 reply, black ने g6 किया था, क्योंकि pawn takes knight, उसमें queen h5 और फिर unavoidable meet आ रही है, तो g6 के बाद में, white में knight cross h7, after king cross h7, then queen h5, अब यह pinning pawn है, और queen takes h6 की threat है, तो bishop f8 अगर करता है, तो simple rook takes e8, तो यहाँ पर black reply देता है, king g7, queen h6 check, king g8, उसके बाद bishop sacrifice, bishop takes g6, f takes g6, queen takes g6, king h8, queen cross e8 check, king g7, queen h5, bis queen d6, rook e3, और उसके बाद black resign, तो दो यह थी पॉनो बैटोनिक, यह थी शारे Danish gambit, मैं बार बार आपको पैनो बाटोनिक इसके बूल रहा हूं, कि मेरा जो next chapter है, वो है पैनो बाटोनिक attack के उपर, तो हम मेरे next वीडियो में देखेंगे, आपको पसंद भी आई होगी, आप यह Danish gambit दो पॉन सेक्रिफाइस करके, जल्दी से जल्दी अपने pieces develop करके, ब्लैक के उपर जबर जस्ट अटेक कर सकते हैं, नेकिन अटेक आपका continues रहना चाहिए, जिसमें हम दो पॉन सेक कर देते हैं, और अगर हमारा attack continue नहीं रहता है, तो simply end game में हम loss हो जाएंगे, तो यह आपको risk की भी line है, लेकिन इतनी भी risk नहीं है, बहुत सारे लोग खेलते हैं player, और कुछ level की rating तक आप खेल सकते हैं, जैसे कि 1800 या 1900 इन फिडे, आप 1900 अगेंस यह try कर सकते हैं, उससे ज्यादा rating वाले player के सामने gambit दोस्तो line कभी खेलनी नहीं है, क्योंकि higher rated player gambit line को अराम से वह अपना pawn वापस ले लेते हैं, अगर pawn उसने ले लिया है तो वापस देंगे भी नहीं, उनके पास बहुत study किये हुए plants होते हैं, इसलिए मैं आपको सिफ इसलिए बता रहा हूँ कि gambit line खेलो, लेकिन lower rated के सामने 1900 तक आप यह try कर सकते हो, हलाकि Scandinavian defense तो super grandmaster भी खेलते हैं, जो मैंने Scandinavian में pawn sacrifice करके हम लोग खेलते हैं, तो मेरी बहुत सारी वीडियोज आपको मेरी चैनल में Scandinavian के बारे में मिल जाएगी, आप पहले के वीडियोज सार्च करोगे, तो how to play against E4, उसमें Scandinavian defense की बहुत सारी वीडियोज मैंने बनाई हैं, जैसे Gary Kasparov की line भी है उसमें, तो Scandinavian defense हाल ही में Magnus Carlson खुद खेले थे, और उ दोस्तों मेरी सारी openings आप study करो, one by one, खुई भी एक opening चूज करो, उसके बारे में मैं सारे details में आपको वीडियोज यहाँ पर देता रहूंगा, जल ही मिलेंगे मेरे अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए जाए हैं, जाए गुजरात, और हो सकते तो like और चैनल सब्स्र जरूर करना, thank you very much.